दादा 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 पार्टी से नहीं है, दादा को पकड़ो पकड़ो। दादा नमस्कार, रुक जाओ, काहे गुस्सा घूम रहे हो?
अरे हम घूम रहे हैं इसी तरह से देखने के लिए, देखने के लिए।
हाँ, देखने के लिए। ये लोग सब कौन आए आ गए भैया?
हाँ हाँ
ये सब कौन आ गए लोग? कौन है, कौन है लोग?
हाँ इसी वाले हैं, इसी वाले हैं साइकिल वाले।
हाँ, कौन वाले? साइकिल वाले। तो कमल वाले आते हैं नहीं आते हैं?
नहीं नहीं हम आवा लो लागल बा आवा था।
हैं? आप? हाँ, आवत हो तो आपकी साइकिल का की ओर देख रहे हो कि कमल की ओर देख रहे हो?
हाँ नहीं साइकिल का मन है।
साइकिल काहे, साइकिल काहे, कमल काहे नहीं?
हाँ कमल का नहीं है, साइकिल का मन के देखें।
तो कुछ कारण होई,
नहीं
साइकिल हमारे पुराने दिन लौटा दें मोदी जी, योगी जी, हमारे पूरे दिन लौटा दें।
कारण बताओ, कारण बताओ।
जो दो हज़ार दो हज़ार चौदह वाले जो दिन चल रहे थे वही हमारे लिए अच्छे।
नहीं रुक जाइए दादा, दादा हमको लग रहा है घिर गए चारों तरफ, तो घबरा कर बोल दिया क्या साइकिल?
नहीं घबरा के नहीं।
अपने दिल की बात बोले हो तो दिल पे हाथ रखो तब बोलो।
हाँ दिल का बात बोल रहे हैं। अरे हमारे लगे का सब हैं तो हम घबरा के बोल रहे हैं, घबरा के नहीं बोल रहे हैं।
हाँ, ये यहाँ पर samajwadi party के कुछ लोग हैं, ओम प्रकाश राजभर जी के पार्टी से कुछ लोग हैं और आम आदमी ज्यादा है क्योंकि गौरीगंज के बिल्कुल ओपन चौराहे पर खड़े होकर के हम पूछ रहे हैं।
बहुत परेशान है।
तो आप हम आप ये लोग कह रहे हैं कि इस बार सपा आ रही है, ये लोग कह रहे हैं कि अब की बार सरकार कुछ काम नहीं कर पाई।
बिल्कुल आ रही है, बिल्कुल कुछ नहीं किए
जवाब आपसे लेंगे, क्या है ये लोग रहे हैं, आप सच्ची बताओ।
सरकार ने, कुछ नहीं किया है, केवल जुमला। और किसानों का हाल देखिए, किसान को रौंद दिया जाता है अगर अपनी हक के लिए लड़ रहे हैं तो।
हम्म,
और छात्र नौजवान बीएड में देखिए कितना भ्रष्टाचार हुआ है।
अच्छा, bjp के लोग,
केशव प्रसाद मौर्य ओ बी सी हैं, ओ बी सी के लिए एक बार शिक्षकों के लिए नाम ले लें, केवल निकाल दिए जाएंगे।
हाँ, हम्म,
स्टूल मंत्री हैं वो,
नहीं नहीं ऐसे नहीं।
स्टूल मंत्री हैं, हम कह रहे हैं, सब लोगों ने, सब लोग जानते हैं, उसमें कहना क्या है। और यहाँ नहीं, यहाँ की बात देवरिया सदर
अच्छा, अगर
नौकरी मांग रहा है, उस पर लाठी चार्ज किया जा रहा है।
दे, देवरिया सदर की बात हम कर रहे हैं। यहाँ विधायक विधायक भाजपा के जो विधायक प्रत्याशी हैं, कहाँ के हैं?
हाँ, भाजपा से विधायक हैं, हाँ हाँ, क्या नाम है बताओ?
सलभ मणि त्रिपाठी कहाँ के हैं?
हाँ हाँ, हम्म
यहाँ दो बार जो सांसद चुने गए हैं वो कहाँ के हैं? कितने बीच में आते हैं, कितने जनता के बीच में आते हैं?
हम्म,
क्या यहाँ कोई नेता नहीं है bjp का?
लेकिन बहुत मेहनत कर रहे हैं।
बाहरी मेहनत कर, हम
पिछली बार भी टिकट के लिए दावेदारी की है, सुनिए तो, पिछली बार भी टिकट के लिए दावेदारी थी लेकिन टिकट नहीं मिल पाया। आपकी बार टिकट मिला है तो कुछ बदलाव की उम्मीद कह रहे हैं कि आपकी बार बदलाव होगा, बढ़िया करेंगे कुछ।
नहीं, उनके कहने का मतलब वो क्षेत्रीय नहीं है, मतलब यहाँ उनका घर नहीं।
क्षेत्रीय नहीं है पहली बात। दूसरी बात, जनता bjp से परेशान हो चुकी है। जितने लोग आप सबसे अपना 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 ओपिनियन दे रहे हैं, सब लोग परेशान हो गए हैं। सीधे देवरिया कहाँ है?
लेकिन शलभ मणि त्रिपाठी तो देवरिया के ही हैं, देवरिया के नहीं हैं?
बिल्कुल नहीं है,
शायद उनका पैतृक घर फाजिल नगर है, शायद उनका घर फाजिल नगर फाजिल नगर।
क्या कह रहे हैं? फाजिल नगर है, हाँ।
कह तो रहे हैं देवरिया के नहीं है।
हम्म,
और हम लोग पीजी कर चुके, यूजी पीजी, कोई कोई भी वांट आ रहा हो तो बताइए।
अच्छा, एक बात बताओ, कैंडिडेट से नाराजगी है या भाजपा से ही नाराजगी है? ये
भाजपा से भी है और हमारे जो क्षेत्रीय प्रत्याशी हैं जय प्रताप सिंह, उनके साथ पूरी जनता है देवरिया की, और वो प्रचंड प्रचंड वोटों से जीत के आ रहे हैं।
सपा से।
बिल्कुल।
अजय प्रताप सिंह।
बहुमत।
अच्छा, आप बताएं क्या करते हैं भैया?
क्या हम सिविल सर्विस के एस्पिरेंट हैं।
एस्पिरेंट है, थोड़ा जगह दे दीजिए।
हाँ,
यहाँ सब लोग खड़े हैं, इनको देखने आए थे या पहले से इनके साथ थे?
नहीं नहीं पहले से नहीं, मैं इधर से टहलने आया था कुछ कॉपी किताब के चक्कर में, तो फिर देख लिया।
तो आपने देखा भीड़ भाड़ लगी, लो पूछ ले।
फिर मैं आपको पहले से मतलब मैं कई प्रोग्राम आपका देखा हूँ, तो मेरा भाई है ये बताया कि प्रज्ञा जी आई हैं, हमने कहा चलो देखते हैं।
हाँ अच्छा, आप तो एस्पिरेंट हो, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, आपके हिसाब से युवाओं के लिए भाजपा सरकार सत्ता में है, कुछ कर पाई?
हाँ हाँ,
मैं पकड़ूंगी, आप बस बोलिए। हाँ जी, हाँ,
बिल्कुल कुछ नहीं कर पाई, कुछ भी संतोषजनक नहीं कर पाई।
क्या नाम है आपका?
या प्रदीप कुमार यादव, यहाँ दो हज़ार उन्नीस बीस इक्कीस जो भी यूपी पीसीएस का रिजल्ट बना, अभी तक ना ही मार्कशीट आया ना ही कट ऑफ नंबर आया।
हाँ,
आखिर ये लोग कर क्या रहे हैं? जब एग्जाम आ जाता है, बीत जाता है, उसके बाद देते हैं। क्वेश्चन इतने गलत बनाते हैं, आखिर वो क्यों गलत बनाते हैं?
हम्म।
क्या इनके पास ऐसे कोई टीचर आते हैं?
अच्छा, भाजपा कहती है कि इस बार निष्पक्षता से परीक्षाएं हो रही हैं, पहले चीटिंग करके पास होना आसान था।
अभी ये कुछ दिन पहले यूपी टीईटी का निष्पक्षता देखी है, देखने देखा है आपने शायद, अभी कुछ ही दिन तो हुए।
हम्म
कहाँ निष्पक्षता है?
हम्म
इनका पेपर लीक हो जा रहा है, आउट हो जा रहा है, वो क्वेश्चन गलत हो जा रहे हैं। आखिर इनके पास ऐसा सिस्टम नहीं है कि एक सौ पचास प्रश्न ये सही बना पाए।
हम्म
कुछ दिन पहले हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि यहाँ के युवाओं में योग्यता नहीं है, शायद आपने सभी लोगों ने सुना होगा।
हम्म बिल्कुल, हाँ हाँ।
इनके यहाँ इतनी योग्यता है कि डेढ़ सौ क्वेश्चन सही नहीं बन पाते हैं मैम, दस दस क्वेश्चन, बारह बारह क्वेश्चन, आखिर आयोग कैसे गलत बनाते हैं?
आप पीला आ, ये लोग तो चलिए लाल टोपी लगाए, कह रहे हैं सपा आएगी, आप पीला गमछा पहने।
साफ होने जा रहा है यहाँ से देवरिया से।
जी, ये पीला गमछा samajwadi party माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के गठबंधन की ये पीला है, राजभर साहब का है और जी राजभर जी का है।
हम्म हाँ, राजभर जी का। हाँ,
और samajwadi party का सरकार इस बार बनने जा रही है, गरीबों, कमजोरों, शोषितों, वंचितों के सरकार बनने जा रही है, पिछड़ों का सरकार बनने जा रही है।
कुछ बोलना चाह रहे हैं आप? क्या नाम है आपका?
जी जी, हम यह यह बोलना चाहिए, केदारनाथ भारती दलित समाज से हैं।
हाँ, अच्छा,
न मेरे पास टोपी है न पीला गमछा है।
बिल्कुल ठीक बात है, इसीलिए हमने उनको रोक कर आपसे बात करना चाहा। बता दीजिए
हम यह जानना पूरे Uttar Pradesh में लहर चल रही है।
धन्यवाद भारती जी।
केदारनाथ जी, आप क्यों बोल रहे हैं बताइए। हम्म
इसलिए कि मेरा जवान लड़का ओवरेज हो गया, फील्ड में दौड़ता है, उसकी तीन साल आर्मी की भर्ती अगर कोई किसी का बच्चा देखता होगा तो उससे पूछिएगा, अठारह के इक्कीस लिया जाता है और ओवरेज हो गया, वह लड़का कहाँ जाएगा, किसके पास जाएगा नौकरी मांगने के लिए?
जी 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 सही। नौ बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ा है इस भाजपा सरकार में।
आप बताइए। बेरोजगारी बेरोजगारी इतनी बढ़ गई कि आपसे क्या बताएं।
अच्छा, एक चीज जरा जरा जगह दीजिए, आज सब कुछ सामने सामने बात हो जाए। samajwadi party के लोग भी हैं, ओम प्रकाश राजभर जी की पार्टी से जुड़े भी लोग हैं, आम लोग भी हैं। आप केदारनाथ जी हो, कोई टोपी नहीं, कोई गमछा नहीं, दिल में कोई राजनीतिक प्रभाव नहीं, आम जनता हो, ये बताओ कि अखिलेश, अगर साइकिल आप चाह रहे हो तो अखिलेश जी के कामों की वजह से चाह रहे हो, क्योंकि आपने दो हज़ार बारह में मुख्यमंत्री देखा अखिलेश जी को, सत्रह में योगी जी को देखा, तो अखिलेश जी के कामों की वजह से चाह रहे हो या bjp से नाराज होकर के अखिलेश जी को अपोजिशन में देख रहे हो?
जी हाँ, हम बता रहे हैं अखिलेश जी के कामों की वजह से देख रहे हैं। आज bjp से त्रस्त हो चुके हैं हम लोग, महंगाई से त्रस्त हो गए हैं, बेरोजगारी से त्रस्त हो गए हैं। हम लोग इतना बेकार हो गए हैं कि बच्चे परदेश चले गए, भूखे चले आए, कोई पूछने वाला नहीं था।
अच्छा, तो और और भी लोगों से मैं बात करूंगी। अभी मैं अभी मैं जो सपाई नहीं है या कोई और पार्टी से नहीं है, मैं आप लोगों से ही बात करूंगी, लेकिन पहले आम लोगों से भी बात कर लूं ताकि समझ में आ जाए कि देवरिया का माहौल क्या है। आप लोग सामने हो, सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। आप लोगों ने कहा कि सपा की लहर है, आपने भी कहा कि गठबंधन राजभर साहब के साथ है, तो अब की बार जोर बहुत ज्यादा है, तो अब सब कुछ सामने होगा, आप लोग देखिएगा, आम लोग बताएंगे कि वाकई लहर है कि नहीं है, इन बा, इनकी बातों में कितनी सच्चाई, कितना दम है। आप सब इनके साथ ही आए हो?
के साथ हूँ।
अखिलेश जी के साथ हो?
क्योंकि योगी जी ने हमारे लिए कुछ नहीं किया, युवाओं के लिए कुछ नहीं किया।
क्या नाम है बेटा? बोलो।
विवेक राव।
डरो मत, क्या नाम है, पूरा नाम बताओ।
विवेक राव।
विवेक रावत तुम क्या करते हो?
जी। मैं मैं युवा हूँ।
युवा तो हो, कुछ काम भी करते हो?
मैं bjp से त्रस्त होकर जब युवा अपना बात रखती है तो ये लाठी बरसाते हैं। मैम मैं bjp के, मैं अखिलेश जी को साथ हूँ। मैं
अखिलेश जी के साथ हो।
मित्राश्रित दरोगा मोना यहाँ तक बेरोजगार घूम रहा है जी। ये मंतोष यादव, इनके पिताजी सब इंस्पेक्टर थे, पाँच साल हो गए गुजर गए, मृत आश्रित दरोगा होना है, बेरोजगार घूमे घूम रहे हैं। युवा नौजवान साथियों का Uttar Pradesh में बेरोजगारी बढ़ा है और जनता, आम जनता बेरोजगारी और महंगाई और भूखमरी से त्रस्त है। इसलिए Uttar Pradesh में बदलाव चाहती है, बदलाव के रूप में अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाना चाहती है।
बदलाव होगा क्या आपकी बार?
इस बार अखिलेश मुख्यमंत्री बने और सब जनता को जाने।
आप तो कोई पार्टी से नहीं हो।
हम कोई पार्टी से नहीं।
हाँ, तो क्यों बदलाव देख रहे हो?
बदलाव इसलिए देख रहे हैं, सारे महकमा बिक रहा है, जो जब सब बिक जाएगा तो क्या खाएंगे लोग, कहाँ नौकरी मिलेगी?
क्या बिक गया?
क्यों नहीं बिक गया? एयरपोर्ट बिक रहा है, बंदरगाह बिक रहा है और रेलवे बिक रहा है, सब चीज बिक रहा है। मोदी जी बेच रहे हैं, योगी मोदी दोनों मिल गए हैं।
अच्छा, काम क्या करते हो बताओ?
मैं खेती करता हूँ, किसान हूँ।
किसान हो तो किसान को तो भाजपा ने बहुत कुछ किया,
कुछ नहीं किया। सात सौ लोगों को जान से मार दिया, क्या किया? सात सौ लोगों को जान से मार दिया, कुछ नहीं किया।
पाँच किलो कम कर दिया बोरे में यूरिया, पाँच किलो कम कर दिया, सत्तर रुपया बढ़ा दिया। किसान के लिए क्या दिया? तमाम इतने साल हैं, खेत चढ़ जा रहे हैं, उसके लिए कोई व्यवस्था नहीं है सरकार के पास, तो सब सब लोग परेशान है।
अच्छा, आप आम का मतलब पार्टी से हो या आम आदमी हो, पहले करो।
हम लोग पार्टी से हैं।
हाँ, आप पार्टी से हैं।
जी, पार्टी से।
पार्टी से हैं तो अब की बार देवरिया में लग रहा है सपा का
सातों सीट निकलेगा, सातों विधानसभा जीतेगी।
सातों सातों इतनी महंगाई तो देश आजाद हुआ आज तक कभी इतनी महंगाई नहीं हुई सर। हाँ, महंगाई से हर लोग त्रस्त।
अच्छा, इधर आइए अवधेश, इधर आइए।
विधानसभा।
यहाँ यहाँ कुछ आम लोग खड़े हैं, रुक जाइए। नमस्कार, क्या नाम है आपका? रुक जाइए। पार्टी से हो क्या?
जी।
पार्टी से हो?
जी जी।
अच्छा, पार्टी के लोगों से बात नहीं करेंगे, आम लोगों से भी बात करके देख लेंगे हम। रुक जाइए।